नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का unacademy के इस ब्रांड न्यू प्लेटफॉर्म Abhiyaan पर। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, पिछले सेशन से अगर जुड़े हैं तो मेरा नाम अजय है और मैं इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से MPPSC की प्रारंभिक परीक्षा प्री एग्जाम की इकाई सात को कवर करा रहा हूं। ये वीडियो सीरीज एक एक करके आपके सारे सेशंस को कवर कर रही है। दोस्तों, ये अभी एक रिवीजन सेशन है, ये अभी रिवीजन सेशन है। इसका जो मुख्य सेशन था वो हमने पहले ही कवर करा दिया था। अभी हम लोग इसको रिवाइज कर रहे हैं एग्जाम की दृष्टि से। सेशन के लास्ट में कुछ एमसीक्यूज भी हैं। I am requesting you all कि प्लीज एमसीक्यूज को भी जरूर अटेम्प्ट कीजिए। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि इसमें मैं आपके साथ Unit 7 को कवर करा रहा हूं। बाकी हमारे सारे एजुकेटर्स अलग-अलग यूनिट्स को कवर करा रहे हैं, जो अलग-अलग जो आपके सब्जेक्ट्स हैं उसके हिसाब से यूनिट आपके अलग-अलग एजुकेटर्स कंप्लीट करा रहे हैं। पूरी प्री की तैयारी इसी प्लेटफॉर्म के माध्यम से आपको कराई जा रही है। इसके अलावा उन विद्यार्थियों को जो केवल unacademy को यूट्यूब के माध्यम से ही देखते हैं, दोस्तों हम यहाँ पर बता दें कि unacademy एक एप्लीकेशन भी है जो क्वालिटी एजुकेशन के लिए वर्ल्ड सॉरी हमारे इंडिया का नंबर वन जो चैनल है, या कहना चाहिए नंबर वन एप्लीकेशन है जो क्वालिटी एजुकेशन को प्रोवाइड कराता है। unacademy लर्निंग एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना होगा और डाउनलोड करने के बाद आपको गोल सेलेक्ट करना है। जैसे ही आप अपना गोल, मतलब जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, जैसे आप सेलेक्ट करेंगे दोस्तों आपको दो टाइप की क्लासेस मिलेंगी, एक फ्री क्लास मिलेगी और एक मिलेगी प्लस क्लास। फ्री वे क्लासेस होती हैं जो हमारे सारे टॉप एजुकेटर्स हर मंथ आप लोगों के लिए कुछ टॉपिक से रिलेटेड कंटेंट प्रोवाइड कराते हैं, आपके एग्जाम से रिलेटेड कुछ एमसीक्यूज और टेस्ट सीरीज को चलाते हैं। ये फ्री क्लासेस अगर आप जैसे ओपन करेंगे तो वहां पे एक रेफरल कोड का ऑप्शन आएगा, वहां पर दोस्तों आपको डालना है A B L I V E। जैसे आप इस रेफरल कोड को डालोगे आपकी फ्री क्लासेस ओपन हो जाएंगी ए बी लाइव। अगली बात आती है प्लस की। प्लस क्या है? तो हम दूसरे शब्दों में कहें तो प्लस unacademy का एक पेड कोर्स है, unacademy का पेड कोर्स है जो सारे टॉप एजुकेटर्स उसमें आपको पढ़ाएंगे। आपको जिस एजुकेटर से पढ़ना है आप अपने फेवरेट एजुकेटर से पढ़ सकते हैं, लाइव क्लास में उनको से लर्न कर सकते हैं। डिफरेंट बैच कोर्स से अलग-अलग आप सब्जेक्ट को अलग-अलग जगहों से कवर करना चाहते हैं वो हो सकता है, ठीक है ना। पोल्स, कमेंट और चाहते हैं तो एजुकेटर से बात भी कर सकते हैं, अब तो वो ऑप्शन भी ऐड हो गया है, ठीक है ना। वीडियो को डाउनलोड कर सकते हो तो बाद में भी देख सकते हो, पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। ये सारी चीजें उस प्लेटफॉर्म के माध्यम से प्रोवाइड कराई जाएंगी, ठीक है दोस्तों। वहां पर फिर जैसे ही आप फ्री क्लासेस को देखते हैं तो वहां पर एक ऑप्शन आएगा गेट सब्सक्रिप्शन। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों ये विंडो खुल जाएगी और ये विंडो है आपकी पेमेंट विंडो। आप कितने मंथ का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं उसको यहां से सिलेक्ट करना है। सबसे अच्छा सब्सक्रिप्शन है एक साल और दो साल का सब्सक्रिप्शन, जो आपको प्रॉपर तरीके से स्टडी करा पाएगा और आप इस प्लेटफॉर्म को के जरिए बहुत अच्छे से इस पर पढ़ पाएंगे। सस्ता भी रहता है बाकी की अपेक्षा।
एक साल के सब्सक्रिप्शन को अगर आप लेना चाहते हैं और एक A B live referral code जो आपने देखा था, इसके नीचे जब आप स्क्रॉल करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा हैव रेफरल कोड, वहां पर आपको डालना है A B L I V E. A B live डालकर आप जैसे अप्लाई करोगे दोस्तों तो 10% का 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा आपको और ये 7,920 में प्राप्त हो जाएगा। दो साल का हो जाएगा 11,520 में। तो 10% का डिस्काउंट अगर आप पाना चाहते हैं तो A B live referral code का यूज कीजिए। और दोस्तों एक और महत्वपूर्ण बात मैं यहाँ पर बताना चाहता हूँ, अभी एक बहुत बढ़िया ऑफर चल रहा है। अगर आप 12 मंथ का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो 2 मंथ आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे, ठीक है। और अगर आप 24 मंथ का लेते हैं तो 3 मंथ एक्स्ट्रा मिलेंगे। इसके अलावा दोस्तों प्राइस हाइक होने वाली है। MPPSC व्यापम का जो सब्सक्रिप्शन प्राइस मैंने अभी बताया था 7,920 एक साल का, 11,520 दो साल का, वो बढ़ने वाली है। वो बढ़े उसके पहले आप अपना सब्सक्रिप्शन ले लें, तो बिल्कुल भी देर मत करें। आज आखिरी दिन है और आज ही सब्सक्राइब इसको कर लें ताकि आपकी स्टडी में आप प्राइस हाइक जैसी चीज़ें प्रॉब्लम क्रिएट ना करें। इसके अलावा दोस्तों आप में से बहुत से स्टूडेंट पूछते रहते हैं सर पीडीएफ कहाँ से मिलेगी, तो दोस्तों कंप्लीट पीडीएफ आप Unacademy Abhiyaan टेलीग्राम चैनल से प्राप्त कर सकते हैं। आप टेलीग्राम चैनल पर Unacademy Abhiyaan टाइप कीजिए, वहां पर आपको ये मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों और बहुत सारी चीजें हैं, जैसे कि unacademy स्कॉलरशिप असेसमेंट टेस्ट, ये आपका फ्री मॉक टेस्ट है जो आपको इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराया जाता है, जो MPPSC और एसआई की तैयारी कराने वाले विद्यार्थियों के लिए होगा। Daily T twenty free test series है जो मंडे से फ्राइडे रोज चलती है। मॉक टेस्ट रहेगा आपका वीकली, जो हर एक एजुकेटर अलग-अलग टाइमिंग पर लेते हैं, जैसे कि आप देख सकते हो GK, economics, geography, polity, current affairs. MPPSC GK Brahmastra GK की प्रिपरेशन करने वाले MPPSC के विद्यार्थियों के लिए 40 डेज का क्विक रिवीजन बैच जो MPPSC prelims के लिए है। 8 मंथ का फाउंडेशन बैच कोर्स प्रीलिम्स और मेंस आंसर राइटिंग सीरीज के साथ। विजय पथ है MPPSC MAINS का, और इसी तरीके से 8 मंथ का foundation batch course English medium वालों के लिए भी है। दैट मीन्स कंप्लीट प्रिपरेशन की तैयारी के लिए ऐसे बहुत सारे बैच कोर्स MPPSC ने मई में स्टार्ट किए थे MPPSC के लिए, unacademy ने मई में स्टार्ट किए हैं और कुछ जून में। सारे जो बैच कोर्स एंड एक्सेस लेना है अगर, तो A B live referral code के साथ आप किसी भी सब्सक्रिप्शन को चुन सकते हैं, स्लॉट को चुन सकते हैं और एक साल और दो साल पर जो स्पेशल डिस्काउंट है उनको ले सकते हैं। प्राइस बढ़ने से पहले दोस्तों इसको जरूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए अब आपके टॉपिक की तरफ आपको लेके चलते हैं। आपको शायद याद होगा हम लोग कहाँ तक पहुंच चुके थे। हम दोस्तों सेवेंथ यूनिट को कवर कर रहे थे और सेवेंथ यूनिट में हमने पिछले लेसन में ये वाला पूरा कंप्लीट कर लिया था। फिर इसके बाद दोस्तों हमने स्टार्ट किया था कौन सा, कृषि उत्पाद तकनीक, ये हमने कल फिनिश किया विद एमसीक्यूज। आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं पोषण, पोषण आहार और पोषक तत्व, ये वाला चैप्टर आज हम स्टार्ट करने वाले हैं।
न्यूट्रिशन, फूड एंड न्यूट्रिएंट। बहुत बढ़िया टॉपिक है जिसको हम आज स्टार्ट करने वाले हैं और देखते हैं कौन-कौन से वो आयाम रहेंगे जिस पर हम इसको कवर करेंगे। पोषण पर हम दोस्तों उन आयामों को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बेसिक इंफॉर्मेशन देखेंगे पोषण से संबंधित, फिर हम देखेंगे पोषक तत्व न्यूट्रिएंट्स कौन-कौन से हैं, पोषक तत्वों के प्रकार देखेंगे और फिर देखेंगे प्रमुख पोषक तत्व जिसको हम बोल देते हैं मेजर न्यूट्रिएंट्स। ये हमारा मुख्य syllabus है या कहना चाहिए आयाम है जिनके अंतर्गत हमें इन सारी चीज़ों को कवर करना है। आपको कोई डाउट आता है तो आप अपने कमेंट में लिखें, हम आपके कमेंट को समय-समय पर देखते रहेंगे और जो भी उससे संबंधित, अ, दिक्कत आएगी उसको पूरा कर देंगे, सॉल्व करा देंगे।
पीडीएफ के लिए मैंने अभी बताया, चंद्रप्रभा पीडीएफ जो है आपको Unacademy Abhiyaan टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। गुड इवनिंग सभी के लिए, विशाल मनीष। तो दोस्तों ये बढ़िया सा टॉपिक जिसको हम आज स्टार्ट करने वाले हैं। सबसे पहले हम सामान्य जानकारी को देखेंगे, फिर हम देखेंगे ये पूरी प्रक्रिया कैसे वर्क करती है। तो सबसे पहले जो भी पोषक जो पदार्थ होते हैं, न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं, सबसे पहले हम इस शब्द को समझना है कि ये काम कैसे करते हैं, न्यूट्रिएंट्स होते क्या हैं। अगर हम सरल शब्दों में इसको समझें और बेसिक रूप से अगर हम इसको देखें तो बॉडी को या किसी ह्यूमन जो ऑर्गेनिज्म है उसको रन करने के लिए न्यूट्रिएंट्स की आवश्यकता होती है, उसको ऊर्जा की आवश्यकता हो, जैसे कोई भी वाहन चलाता है तो उसको फ्यूल की जरूरत होती है, ठीक है। इसी तरीके से एक एनर्जी को मेंटेन करने के लिए, एनर्जी को प्राप्त करने के लिए उस पर्सन को न्यूट्रिएंट्स चाहिए। अब वो न्यूट्रिएंट्स केवल एनर्जी बस प्राप्त करने के लिए नहीं होते, बॉडी को फिट करने के लिए, बॉडी को बिल्ड करने के लिए अलग-अलग तरीके से होते हैं। तो ऐसे सात प्रकार के मेजर न्यूट्रिएंट्स जो हैं हमारी बॉडी में पाए जाते हैं। इनको एक एक करके हमें समझना है। सबसे पहले हम बात करेंगे कार्बोहाइड्रेट, फिर देखेंगे हम प्रोटीन, उसके बाद लिपिड जिसको हम फैट भी बोलते हैं, फिर आता है न्यूक्लिक एसिड, विटामिन्स, वाटर और लास्ट में आएगा खनिज लवण जिसको हम मिनरल्स बोलते हैं। तो इस तरीके से सात मेजर जो है पोषक पदार्थ हैं, पोषक तत्व हैं, जिनका इस्तेमाल हमें पूरे दिन भर करना होता है। हमारे फूड में ये सारी चीजें होती हैं। जो हम खाना लेते हैं, जो हमारा फूड होता है, इसमें ये सारे कंटेंट उपलब्ध होते हैं। हम इनको एक एक करके पढ़ना है। अब क्या होता है दोस्तों, इनमें कुछ कार्बनिक होते हैं, कुछ अकार्बनिक होते हैं। कई बार, बहुत बार क्वेश्चन यही बना है। तो बात यही है कि प्रश्न कैसे बनते हैं। हो सकता है इसमें से क्वेश्चन बन जाए निम्नलिखित में से कौन सा जो है अकार्बनिक है, ठीक है, या आ जाता है निम्नलिखित में से कौन सा कार्बनिक नहीं है। ऐसे कुछ भी क्वेश्चन बनता है। तो आपको बता दें ये कार्बनिक और ये प्रोटीन, लिपिड, न्यूक्लिक अम्ल और विटामिन, ये सारे के सारे कौन से कार्बनिक हैं, ठीक है ना। इनमें सब में कार्बन है, जबकि जल और खनिज लवण ये दो अकार्बनिक हैं, ठीक है। तो हम इसको दो तरीके से क्लासिफाई कर सकते हैं, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक में। तो ये जो ऊपर के पांच हैं ये कौन से हैं, ये ऑर्गेनिक हैं, और नीचे के दो हैं जो वो इनऑर्गेनिक हैं। तो कई बार ये क्वेश्चन बन सकता है कि क्या है। दूसरी बात आती है दोस्तों, ये जितने भी आपके सामने कंटेंट दिख रहा है या कहना चाहिए सात तत्व दिख रहे हैं, पोषक पदार्थ दिख रहे हैं, I mean nutrients दिख रहे हैं, इनमें से एनर्जी वाले अलग हैं, बॉडी बिल्ड करने वाले अलग हैं, ठीक है, और शरीर में बाकी चीजों को मेंटेन करने वाले अलग हैं। इनको अब एक एक करके हम समझेंगे, एक एक करके इन पर लास्ट में क्वेश्चंस भी हैं तो उनको कर, कवर करके हमें लगाना है। सबसे पहली बात आ गई दोस्तों, कार्बोहाइड्रेट्स एवं वसा, जो बेसिक परिचय है। अभी हम क्या देख रहे हैं, बहुत बेसिक परिचय। कार्बोहाइड्रेट और वसा ऊर्जा उत्पादक हैं, इनसे हमें क्या मिलता है, ऊर्जा प्रोड्यूस करते हैं, ये ऊर्जा को देते हैं। मुख्य रूप से जो काम होता है कार्बोहाइड्रेट और वसा का क्या होता है, ऊर्जा को उत्पादन करना, एनर्जी को देना, ठीक है ना, यही एनर्जी को प्रोड्यूस करते हैं। दूसरी बात आती है प्रोटीन। तो प्रोटीन शरीर का निर्माणात्मक पदार्थ है, प्रोटीन से बॉडी बिल्ड होती है। आप लोगों ने देखा होगा बहुत से हमारे भाई लोग आजकल जैसे भी जिम वगैरह की बात करते हैं तो वहां पर प्रोटीन वाली डाइट दी जाती है या प्रोटीन बता पाउडर या कुछ भी टाइप की चीजें दी जाती हैं। तो उसका उद्देश्य यही होता है कि प्रोटीन में सुधार हो, प्रोटीन आपकी बॉडी के अंदर बढ़ जाए। तो दोस्तों हम बात कर रहे थे प्रोटीन एक निर्माणात्मक पदार्थ है, प्रोटीन बॉडी बिल्डिंग मटेरियल है। अब आता है लास्ट में, देखो दो चीजें होगी, कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन। हमने देख लिया इन दो से ऊर्जा मिलती है। और फिर आता है प्रोटीन। प्रोटीन दोनों तरीके से यूज होता है, एक तो ये निर्माणात्मक मतलब बॉडी को बिल्ड करेगा, बॉडी को बनाएगा। साथ ही साथ आपने देखा होगा जो बच्चे कमजोर होते हैं, कुपोषित बच्चे होते हैं, उनमें प्रोटीन की कमी मानी जाती है। इसी तरीके से ये प्रोटीन लेकिन बाद में ये ऊर्जा भी देता है, ऐसा नहीं है। प्रोटीन अगर ऊर्जा की बात करें तो ऊर्जा तीनों में रहती है, लेकिन प्रोटीन जो होता है बाद में ऊर्जा देता है, पहले बॉडी को बिल्ड करने का काम करता है। फिर आता है विटामिन, जल, खनिज। विटामिन, जल और खनिज लवण, ये हमारी जो मेटाबॉलिक रिएक्शंस होती हैं और उपापचय की जो हमारी क्रियाएं होंगी उनको नियंत्रण और नियमन करते हैं। इसी कारण से हमें इन सातों न्यूट्रिएंट्स की जरूरत पड़ती है, इन्हीं से हमारी पूरी बॉडी वर्क कर पाती है। तो क्लियर हुआ ये सारी चीजें, ठीक है।
ये ऊर्जा देंगे, ये बॉडी को बनाएंगे, और अब जब बॉडी बन गई है तो उसको वर्क कराने का काम विटामिन, जल, खनिज लवण का होगा। क्लियर हुआ? चले अब आगे बढ़ते हैं और एक एक करके जरा इनको समझते हैं। देखिए, कार्बोहाइड्रेट के बारे में तो सभी लोग जानते हैं। कार्बोहाइड्रेट जैसे कि ग्लूकोज सी सिक्स एच ट्वेल्व है ना, और ओ सिक्स, ये कार्बोहाइड्रेट का फॉर्मूला है। तो उसमें ये तीनों चीजें जनरली होती हैं, कार्बन होती है, हाइड्रोजन होती है और ऑक्सीजन, ये तीनों चीजों से बने होते हैं। और ये दोस्तों बेसिकली तीन प्रकार के होते हैं। अब थोड़ा सा हम कार्बोहाइड्रेट को समझ लेते हैं कि कार्बोहाइड्रेट काम कैसे करता है और क्या हमारी बॉडी में वर्क होता है। एक होता है मोनोसेकेराइड, दूसरा होता है डाइसेकेराइड और तीसरा होता है पॉलीसेकेराइड। जरा समझते हैं। मोनो मतलब सिंगल वाला और डाई मतलब जब दो चीजें जुड़ी होती है, जैसे कि ग्लूकोज है, ये सिंगल सेकेराइड है, गैलेक्टोज मोनो, ठीक है ना, और मैनोज, ट्रायोज, ये सारे सिंगल वाले हैं। लेकिन ये जब ग्लूकोज और फ्रक्टोज जुड़ जाए, ग्लूकोज और फ्रक्टोज जब जुड़ जाता है ऐसे, उसको डाइसेकेराइड है। ये फिर मिलकर क्या बनाता है, ये सुक्रोज बना लेते हैं। दो मिलकर क्या बनाएंगे, ये सुक्रोज बनाएंगे। इसी तरीके से ग्लूकोज अगर जुड़े गैलेक्टोज के साथ तो वो लैक्टोज बन जाता है। लैक्टोज शुगर कहां पाई जाती है, जल्दी से बताओ, आपको याद आ गया होगा, ठीक है ना। ऐसे ग्लूकोज और ग्लूकोज डबल जुड़ जाता है तो वो माल्टोज बन जाता है, ग्लूकोज और ग्लूकोज माल्टोज बन जाता है। तो ये ग्लूकोज के ये टाइप आपने खूब सुने होंगे, फ्रक्टोज, कभी गैलेक्टोज, कभी लैक्टोज। तो ये जो शुगर है, ये कहना चाहिए जो कार्बोहाइड्रेट है, ये कार्बोहाइड्रेट मोनोसेकेराइड और डाइसेकेराइड और पॉलीसेकेराइड के फॉर्म में होती है। जैसे कि स्टार्च चले गया, इसमें स्टार्च है दोस्तों, ये स्टार्च, ग्लाइकोजन, काइटिन, ये पॉलीसेकेराइड है। ये भी ग्लूकोज ही है लेकिन ग्लूकोज के पॉलीसेकेराइड है, जैसे कि काइटिन हो गया, ग्लाइकोजन हो गया, स्टार्च हो गया, ठीक है। याद आ गया ग्लाइकोजन? नहीं आ रहा याद? डायबिटीज पढ़ाया था मैंने जब पोषण पढ़ रहे थे हम लोग, सॉरी जब संक्रामक और असंक्रामक बीमारियां पढ़ रहे थे तब पढ़ाया था कि इंसुलिन जो होता है ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में परिवर्तित करके रख लेता है, ठीक है, और फिर ग्लूकोगॉन वापस बदल देता है। ये बहुत बहुत बेसिक वाली चीजें हमने पिछले लेसन में पढ़ी थी। अब आता है शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं पूरे। अब कितनी ऊर्जा प्रदान करते हैं इस पर कई बार MPPSC और अदर एग्जामों ने पूछ लिया है। एक ग्राम से चार दशमलव दो किलो कैलोरी तक ऊर्जा इससे मिलती है। अगर एक ग्राम ग्लूकोज को बर्न किया जाए या एक ग्राम ग्लूकोज को हमारी सेल्स के अंदर या हमारी बॉडी के अंदर ऑक्सीडेशन होता है तो हमें मिलती है 4.2 किलो कैलोरी ऊर्जा, 4.2।
एक वयस्क व्यक्ति के भोजन में इसकी मात्रा प्रतिदिन लगभग 400 ग्राम होनी चाहिए। एक स्वस्थ मनुष्य और वयस्क मनुष्य में लगभग 400 ग्राम ये होना चाहिए, ऐसा माना जाता है। अगली बात करेंगे हम लोग, डीएनए और आरएनए के घटक होते हैं। डीएनए और आरएनए आपने देखा होगा, उसमें शुगर बॉन्ड जुड़े होते हैं, फॉस्फेट होते हैं, शुगर होता है। बाद में क्या होता है, अगर कोई पर्सन खूब ग्लूकोज खाता है, खूब कार्बोहाइड्रेट लेता है, अब बाद में क्या होगा, धीरे धीरे करके पहले बॉडी नॉर्मल तरीके से जो जरूरतें होंगी उसकी पूर्ति करेगी जितनी ऊर्जा है, लेकिन अगर वो पर्सन हैवी डाइट लेता है, बहुत ज़्यादा मात्रा में इसको लेता है, तो फिर बॉडी क्या करती है, उसको स्टोर कर देती है, और स्टोर करती है वो वसा के फॉर्म में, वो वसा के फॉर्म में, फैट के फॉर्म में बॉडी में स्टोर कर जाती है, और फिर इंसान जो है वो मोटा होने लगता है, ठीक है, पेट निकल आता है <laughs> और पूरे शरीर में फिर क्या हो जाता है, वो डिपॉजिट होना चालू हो जाता है। अब उससे क्या होगा, तो अगर वसा का संचय हो गया, बाद में यही वसा टूट जाती है, जब उसको जरूरत पड़ती है तो ये वसा क्या होती है, टूट जाती है, और टूटकर फिर उसको, ये वसा टूटकर उसको फिर से ग्लूकोज में बदलकर उसको और ऊर्जा दे देती है। तो ये छोटे छोटे से पॉइंट है जो ग्लूकोज के कार्बोहाइड्रेट के साथ आप कवर कर रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, किन किन से मिलकर बना होता है, क्वेश्चन इस पे बन सकता है। दूसरा पॉइंट, कितनी ऊर्जा निकलती है कि एक ग्राम में, उस पर क्वेश्चन आप सब दे सकते हो। कितनी जरूरत होती है कार्बोहाइड्रेट की, तो वो आपको पता चल गया। आरएनए डीएनए के घटक क्या होते हैं, तो वही आपको पता होना चाहिए, ठीक है। गेहूं, चावल, मक्का, बाजरा, आलू, शकरकंद, सलजम, ये सारे के सारे जो हैं ये स्टोर होते हैं, या कहना चाहिए सोर्स होते हैं इसको प्राप्त करने के। क्लियर। अगला आता है मंड, जिसको हम स्टार्च बोलते हैं, स्टार्च तथा सेल्यूलोज दोनों का वनस्पतिक उद्भव है। मतलब ये दोनों के दोनों केवल और केवल पौधों से ही बन, मतलब केवल और केवल जीवों से बनते हैं, चाहे स्टार्च देख लो या फिर सेलुलोज देख लो। दुनिया में बहुत मात्रा में सेलुलोज उपलब्ध है, जितनी भी लकड़ी होती है सब सेलुलोज की बनी होती है, ठीक है। तो मंड और सेलुलोज जिसको हम स्टार्च बोलते हैं, ये दोनों के दोनों केवल और केवल बॉटनिकल या बायोलॉजिकल तरीके से ही बन सकते हैं, और किसी तरीके से ये नहीं बनते, ये पेड़ ही इसको बनाते हैं। जितना भी संसार में ये उपलब्ध है ये वनस्पतियों से ही प्राप्त हुआ है। यह ग्लूकोज अणु के निर्मित बहुलक हैं, जो कि हमने पहले ही पढ़ लिया था कि ग्लूकोज के अणु जो हैं वो जब ज्यादा हो जाएंगे तो ऐसी सिचुएशन में पॉलीसेकेराइड कहलाते हैं। जब तक दो जुड़ते हैं तो डाई, एक सिंगल होता है तो मोनो, जैसे ग्लूकोज। ग्लूकोज के जब मॉलिक्यूल्स ज्यादा हो जाते हैं तो माल्टोज, और और ज्यादा अगर जुड़ जाए तो इसी से क्या बनता है, फिर स्टार्च और सेलुलोज जैसी चीजें बच जाती हैं, ठीक है। तो पिछली बार MPPSC ने इस पर क्वेश्चन पूछा था स्टार्च पर, आपको शायद याद होगा कि MPPSC ने पूछा था मुख गुहा में स्टार्च का पाचन कैसे होता है? तो ये स्टार्च जो है टूट जाता है और टूटकर वापस से ग्लूकोज बन जाएगा। ये MPPSC ने पूछा था। अगला है, पृथ्वी पर सबसे प्रचुर मात्रा में कार्बनिक बहुलक भी यही है, सेल्यूलोज। सेल्यूलोज पृथ्वी पर सबसे ज्यादा मात्रा में पाए जाने वाला कार्बनिक बहुलक है। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। एक सिंपल सा सेंटेंस बन सकता है कि कौन सा ऑर्गेनिक पॉलीमर पृथ्वी पर सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जाता है, तो वो है सेल्यूलोज। बाकी कोई चीज, लकड़ी मतलब सेल्यूलोज। आपने देखा होगा ना कि कोशी जो पौधे होते हैं उनकी जो कोशिका भित्ति होती है वो बनी होती है सेल्यूलोज की। अब ये सेल्यूलोज हर पौधे में होता है, तो जब पौधा लकड़ी जो है वो लकड़ी है क्या, यही सेल्यूलोज की बनी लकड़ी, लकड़ी पूरी सेल्यूलोज है। तो पृथ्वी पर बहुत ज्यादा मात्रा में लकड़ी होती है, इसलिए सबसे ज्यादा मात्रा में क्या होता है, कार्बनिक बहुलक अगर कोई है तो वो है सेल्यूलोज। तो सेल्यूलोज से दो चीजें बनी कि सेल्यूलोज केवल पौधे ही बना सकते हैं, यह ग्लूकोज का एक बहुलक है, मतलब बहुत सारे ग्लूकोज के अणु जुड़े तो सेल्यूलोज बन गया। दूसरी बात, ये सबसे ज्यादा मात्रा में पाए जाने वाला बहुलक है। यहां तक की चीजें क्लियर हो गई ग्लूकोज की। तो अब हम स्टार्ट करेंगे प्रोटीन को। प्रोटीन में क्या होता है, नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक पदार्थ, मतलब वो जो चीजें पहले थी, कार्बन होगा, हाइड्रोजन होगा, ऑक्सीजन, अब इसमें नाइट्रोजन और जुड़ जाएगी तो अब वो बन जाएगा प्रोटीन। इसके अतिरिक्त इसमें आंतरिक रूप से गंधक, फास्फोरस भी उपस्थित होते हैं। इसमें अगर क्वेश्चन बनता है आपको तो पता होना चाहिए कि इसमें नाइट्रोजन भी होती है, जबकि ग्लूकोज में केवल कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ही होता था। ऊतकों का निर्माण करना, टिश्यू को रिपेयर करना और उनकी ग्रोथ करने में मदद करता है। अमीनो अम्ल प्रोटीन की संयोजक इकाइयों का एक लक होते हैं। इसको जरा और समझ लेते हैं। देखिए दोस्तों, प्रोटीन हमारी बॉडी के अंदर बनाए जाते हैं और दूसरे पौधों के अंदर बनते हैं। ये जो प्रोटीन है ये अमीनो अम्ल, एक अमीनो अम्ल, दो अमीनो अम्ल, ऐसे अमीनो अम्ल जब जुड़ जाते हैं तो जब अमीनो अम्ल की एक लंबी चेन होती है तो उसको हम प्रोटीन बोलते हैं। ठीक है, अमीनो अम्ल का लंबी चेन क्या कहलाती है, प्रोटीन कहलाती है। इसी बात को इसमें थोड़े कठिन शब्दों में लिखा है कि अमीनो अम्ल प्रोटीन की संयोजक इकाइयों का एक लक होते हैं। मतलब प्रोटीन का एक लक क्या होती है, अमीनो अम्ल होते हैं। बहुत सिंपल। प्रकृति में लगभग 500 प्रकार के अमीनो अम्ल पाए जाते हैं और हमें केवल 20 चाहिए होते हैं। मानव शरीर में केवल 20 अमीनो अम्ल जो होते हैं मानव शरीर में पाए जाते हैं। अब 20 अगर हमें चाहिए तो ये दो प्रकार के होते हैं। 11 प्रकार के तो हम भोजन से प्राप्त कर लेते हैं, 11 प्रकार के भोजन से प्राप्त हो सकते हैं और शरीर की कोशिकाओं में भी बन सकते हैं, मतलब बाहर से भी मिल जाते हैं और हमारी बॉडी खुद भी बना लेती है। लेकिन बचे हुए 9 बचे हुए 9 को केवल भोजन से ही प्राप्त कर पाता है मनुष्य, नहीं तो फिर प्रोटीन लेने नहीं पड़ता ना हमें। अगर हमारी बॉडी खुद भी मेंटेन कर लेती तो फिर हमें बाकी अमीनो अम्ल को लेना नहीं पड़ता, या बाकी कहना चाहिए प्रोटीन को लेना नहीं पड़ता। समझ में आ रहा होगा, प्रोटीन जो होता है वो अमीनो अम्ल से बनकर बनता है, और जो अमीनो अम्ल हैं वो कितने होते हैं? 500 प्रकार के अमीनो अम्ल जो है पृथ्वी पर पाए जाते हैं। हमारे लिए चाहिए रहते हैं कितने प्रकार के? 20 प्रकार के। 20 प्रकार के अमीनो अम्ल में से हम 11 प्रकार के तो बना भी लेते हैं और प्राप्त भी कर लेते हैं भोजन से, लेकिन दोस्तों 9 प्रकार के वो अमीनो अम्ल होते हैं जो हमें केवल और केवल फूड से ही मिलेंगे, तब हम वो प्रोटीन बना पाएंगे। क्या आपकी बात ये समझ में आ रही है? हम पढ़ रहे हैं प्रोटीन, और प्रोटीन बना किससे होता है? अमीनो अम्लों से। और ये अमीनो अम्ल संसार में 500 प्रकार के होते हैं। हमारी बॉडी के लिए 20 प्रकार की जरूरत होती है। हमारी खुद की बॉडी की जो सेल्स होती हैं वो 11 प्रकार के तो बना भी लेती हैं और अगर बाहर से मिल जाए तो यूज भी कर लेती हैं, लेकिन 9 टाइप के ऐसे होते हैं जो हमें केवल और केवल फूड से ही मिलते हैं। हमारी बॉडी इन अमीनो अम्लों को नहीं बना सकती, नहीं तो प्रोटीन की कमी से कोई बीमारी हो ही नहीं। मतलब समझ में आ गया है ना। अगली बात आ जाएगा alpha creatine. Alpha creatine protein जो सींग और बाल, नाखून, खुर, त्वचा आदि में उपस्थित होता है। और भी प्रोटीन के बारे में आपको धीरे धीरे पता चलेगा कि, लेकिन ये पता होना चाहिए कि अल्फा क्रिएटिन प्रोटीन जो है वो कहाँ पाया जाता है? सींग में, बाल में, नाखून में, खुर में, त्वचा में। कई बार यही क्वेश्चन बनता है कि खुर में कौन सा बन जा, कौन, कौन से प्रोटीन से बना है, बाल, खुर, नाखून, त्वचा आदि में कौन सा प्रोटीन होता है, तो आपको पता होना चाहिए that is creatine protein, alpha creatine. Protein को कवर कर लें, मान लें कि प्रोटीन आपको बनने लगेगा। अब आता है कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के बने होते हैं फैट। फैट मतलब कार्बन भी होगा, हाइड्रोजन भी होगा और ऑक्सीजन से, और ये दो प्रकार के होते हैं जिसको बोल देते हैं संतृप्त वसा और असंतृप्त वसा। हमारी बॉडी को दोनों ही चाहिए रहते हैं, ठीक है। टाइप बस है, ज्यादा डीप मत जाना, नहीं तो आप परेशान हो जाओगे संतृप्त असंतृप्त में। शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं और 1 ग्राम से 9.3 किलो कैलोरी ऊर्जा मिल जाती है। मैं आपको यहां पर क्लियर कर दूं, ऊर्जा देने वाले कार्बोहाइड्रेट था, कार्ब्स में मिलती है कितनी? 4.2। दूसरे हैं ये कौन से? फैट या जिसको लिपिड बोलते हैं, ये कितना देती है? 9.2, एक 9.3, 9.3 पर ग्राम, ठीक है ना, पर ग्राम।
अब इसी तरीके से प्रोटीन की बात करें तो प्रोटीन भी 4.5 प्रति ग्राम दे देता है, लगभग साढ़े चार प्रोटीन भी देता है, लेकिन मुख्य रूप से ऊर्जा के लिए दो सोर्स माने गए हैं, कौन-कौन से? कार्बोहाइड्रेट और फैट, या जिसको हम लिपिड बोलते हैं। चलिए क्वेश्चन कई बार इस पर भी बना है, ये कैसे हो गया। एक वयस्क को भोजन में इसकी मात्रा प्रतिदिन 50 से 80 ग्राम लेनी चाहिए। मतलब अगर आप फैट या घी या तेल वगैरह लेते हो तो आपको लगभग 50 ग्राम से 80 ग्राम फैट लेने की आवश्यकता होती है, ठीक है। इसका संश्लेषण माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। ये कहां पर संश्लेषण होता है दोस्तों? इसका माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, ये बाहर नहीं संश्लेषित हो पाती। त्वचा के नीचे जमा होकर शरीर के ताप को बाहर नहीं निकलने देती, ये इसका मुख्य काम है। फैट क्या काम करती है? त्वचा के नीचे जमा हो जाती है ताकि आपका जो टेम्परेचर है उसको बैलेंस बना के रखें। और ठंड के दिनों में बहुत ज़रूरत पड़ती है फैट की, और जो बेचारे स्किनी लोग होते हैं जिनके पास ये नहीं होती उनको ज़्यादा ठंड लगती है। वृद्धावस्था में फैट बहुत कम हो जाती है, तो ऐसा माना जाता है कि जो बूढ़े लोग हो जाते हैं जब वृद्धावस्था आ जाती है तो ऐसी सिचुएशन में ठंड और ज़्यादा लगती है। आशीष जी, जितने भी वीडियो डिलीट हुए हैं, मैं आपको बता दूं, हमारी Unit 7 की प्लेलिस्ट है, उसमें फर्स्ट वीडियो है, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, ये चार वीडियो प्राइवेट हैं, ठीक है। फिर ये 5 से 6, 7, 8 ऐसा कंप्लीट करके जितना 27, 28 तक है। अब ये जो प्राइवेट वीडियो हैं, ये प्राइवेट वीडियो आप लोग बस देखते हो कि ये कहाँ मिलेंगे, जबकि मैं शुरू से कह रहा हूँ कि दोस्तों मैंने रिवाइज कराया है, और जैसे ये आपका लास्ट का 27 के बाद से फिर से लेसन 1 चालू हो गया, तो उसका लेसन 1 छोड़ दो, फिर से ये लेसन 2, लेसन 3, लेसन 4 इनमें से पढ़ लो। नई जो प्लेलिस्ट उसी के नीचे उसी में ऐड हुई है उसमें से कंप्लीट कर लो। अब हमारा उद्देश्य ये था कि आपके पास वीडियो मिल जाए। हाँ, पहले वाले वीडियो डिलीट नहीं, प्राइवेट हुए हैं, और वो क्यों हुए हैं वो हम लोग को पता नहीं चल पा रहा है। जल्दी से वो भी आ जाएंगे, लेकिन उसके पहले आपका नुकसान ना हो तो हमने वो फिर से बनाए हैं, तो आप उनको फिर से देख सकते हो। इवन जो मैं आज पढ़ा रहा हूँ ये सब कुछ मैंने जो पढ़ाया है वो वीडियोस भी आपको उस पर मिल जाएंगे। तो दोस्तों क्वेश्चंस कैसे बनते हैं, एक तो क्वेश्चन इससे बन जाता है कंपैरेटिव वाला कि निम्नलिखित में से कौन सबसे ज्यादा ऊर्जा देता है।
बिल्कुल जो छूटा है वो कंप्लीट हो जाएगा, नीचे फिर से शुरू से रिवीजन कराया है फर्स्ट डे से, सब कुछ वही है। अभी syllabus थोड़ी ना बदल गया दो महीने में। अब आती है दोस्तों क्या क्वेश्चन बन जाता है, इनकी मात्रा कितनी लेनी चाहिए, ठीक है, और अंगों को और चोटों से बचाती है। जो हमारे आंतरिक अंग हैं, जैसे कि पेट के अंदर के अंग और, और भी अंग हैं, हड्डी वगैरह भी हैं, तो उन सबको भी तो फैट ही बचाएगी। अगर ऐसा ना हो तो तुरंत ही चोट लगेगी, आपको झटका लग जाएगा, फैट होगा तो थोड़ा कम लगेगा, है ना। कमी अगर होगी तो त्वचा रूखी हो जाएगी, वजन भी कम हो जाएगा, शारीरिक विकास रुक जाएगा। कमी से त्वचा रूखी और वजन कम होना, शरीर का विकास रुक जाना, ये फैट के कुछ बेसिक फैक्टर हैं, ठीक है। अगली बात करेंगे हम लोग फैट में ट्रांस वसा। ये पशु उत्पन्न वसा या तेल, जिसको हाइड्रोजनीकरण तेल, दोनों ही ट्रांस वसा होते हैं। अगर हम ध्यान से देखें तो ट्रांस वसा एक वसा का टाइप है। जितने भी जो फैट है उसमें कुछ मात्रा ट्रांस वसा की होती है और इसके कारण वो बहुत नुकसानदायक होता है। ट्रांस वसा की मात्रा कम करने की प्रक्रिया चल रही, डब्ल्यू एच ओ ने भी उस पर काम करने की कोशिश की है कि अब ट्रांस वसा हर साल कम करते जाएं। ये जो पैक्ड प्रोडक्ट्स होते हैं इनमें ट्रांस वसा की मात्रा और ज़्यादा होती है, इसलिए उनको भी काम किया जा रहा है। ट्रांस वसा का उपयोग शरीर में खराब एलडीएल कोलेस्ट्रॉल के स्तर को बढ़ा देता है। अगर ट्रांस वसा का उपयोग कर रहा है कोई तो खराब वाला कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है और अच्छे कोलेस्ट्रॉल को कम कर देता है। हृदय लोगों के लिए इससे क्षति हो जाती है। ये कुछ बेसिक जानकारी थी। अब हम बात करेंगे, कहां थे, हाँ विटामिन। दोस्तों इसमें इसका कलर कॉम्बिनेशन थोड़ा सा बिगड़ गया, वास्तव में इस टॉपिक का नाम है विटामिन। अब आता है MPPSC ने क्वेश्चन पूछ लिया कि विटामिन की खोज किसने की, ठीक है। चलिए इतना तो बनता है कि खोज पूछ लिया, अब तो आप लोगों से भी बन जाएगा। कैसेमिर फंक साहब, कैसेमिर फंक ने विटामिन्स की खोज की दोस्तों वर्ष दो हजार उन्नीस सौ ग्यारह और बारह में। ये 20 प्रकार के होते हैं। विटामिन्स कितने होते हैं? 20 प्रकार के होते हैं, जल में घुलनशील और जल में अघुलनशील, सॉरी जल में घुलनशील और फैट में घुलनशील। क्या मैं समझा पाया हूं? विटामिन्स जो होते हैं दो प्रकार के होते हैं, एक वाटर सोल्यूबल होते हैं और एक फैट सोल्यूबल। वाटर सोल्यूबल जितने भी विटामिन्स हैं वो हमारी बॉडी में ज्यादा देर तक नहीं रुकते, हमारे जैसा वाटर निकल जाता है यूरिन के साथ ये भी काम करके निकल लेते हैं। लेकिन फैट सोल्यूबल जितने भी विटामिन्स होते हैं वो हमारे लिवर में स्टोर होते हैं और जब जरूरत पड़ती है वो अपना काम करते रहते हैं।
ठीक है, अब बात आती है दो, ये जो विटामिन हैं इसमें से जल में केवल बी और सी घुलता है, जल में केवल विटामिन बी और विटामिन सी, और जबकि वसा में ए, डी, ई और के। यहां पर एक बात और क्लियर कर लें, बी का मतलब बी के पूरे विटामिन बी की one, B two, B six, ये सारे के विटामिन जो हैं कैसे हैं, ये सारे के सारे जल में घुलनशील हैं। तो ये बात क्लियर हुई कि विटामिन जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, जिसमें विटामिन बी और सी जल में घुलते हैं और विटामिन ए बी सी को छोड़ दें तो डी, ई और के ये काय में घुलनशील हैं, ये फैट में घुलनशील होते हैं, फैट के साथ घुलते हैं। ठीक है, अब बात आती है अगर बात इन विटामिन्स की हो तो ये हमें रेगुलर लेने पड़ते हैं, ये हम लेते रहते हैं, लेते रहते हैं, अगर हम नहीं लेते हैं तो ये हमारी बॉडी में कम हो जाते हैं। विटामिन ए को एक साथ एक एक करके आप पढ़ते हैं। विटामिन ए का नाम है रेटिनॉल, विटामिन ए रेटिनॉल, उसकी कमी से आएगा रतौंधी, जीरोप्थैलेमिया और त्वचा की कोशिकाओं में परिवर्तन, ये उसका बेसिक पॉइंट रहेगा। ठीक है, कहां से मिलेगा? गाजर, हरी सब्जियां, दूध, मक्खन, अंडा, यकृत, मछली के तेल से ये मिल जाएगा। ठीक है, तो ये है विटामिन ए, इसको आपको ध्यान में रखना है। क्वेश्चन बन, कई बार बन जाता है, विटामिन ए की कमी से होता है, और पहले आ गया रतौंधी, दूसरा आ गया जीरोप्थैलेमिया। तो आपको रतौंधी तो याद था, नीचे जीरोप्थैलेमिया लिखा है और नीचे लिखा है बूथ, तो हमने बूथ नहीं देखा, हमने क्या देखा, रतौंधी बस। तो ध्यान रखें जीरोप्थैलेमिया भी एक रोग है आंखों का, ये विटामिन ए की कमी से होता है। अब आगे बढ़ें, कहां कहां से मिल सकता है, तो ये सारी चीजें जानते हैं, गाजर से, हरी सब्जियां, दूध, मक्खन, अंडा, यकृत, मछली के तेल से ये मिल जाता है। अगला विटामिन हम बी वन पढ़ेंगे जिसका नाम है थायमीन। अब दिक्कत ये इनके नामों से होती है। ए का नाम तो सबको पता है कि आंख में रेटिना होती है और रेटिना से संबंधित रेटिनॉल होता है। वेरी वेरी वृद्धि का रुक जाना, ये बीमारी ऐसे होती है विटामिन बी वन से। अनाज, फलियां, सोयाबीन, दूध, ठीक है ना, सीरियल्स, बीन्स, सोयाबीन, मिल्क, ये सारी चीजें इसके अंतर्गत आती हैं। विटामिन बी टू जिसका नाम है riboflavin, riboflavin, vitamin B two कौन सा है, राइबोफ्लेविन है। और अगर ये इसकी कमी होती है तो कीलोसिस नाम की बीमारी होती है। ये होता क्या है, तो स्वेलिंग टाइप की हो जाती है और क्रैकिंग, क्रैक्ड लिप्स, जो लिप्स जो होते हैं उन पर क्रैक्स निकल आते हैं। ये देखिए साइड में दिख रहा होगा, ऐसे स्थिति बन जाती है। कीलोसिस की बीमारी कहलाती है विटामिन बी टू से।
अगली जो मिले कहां से, तो पनीर खाएं, अंडे, ईस्ट, मांस, हरी पत्तेदार सब्जियां, इनको खाने से विटामिन बी टू की कमी को पूरा किया जा सकता है। विटामिन बी थ्री जिसका नाम है नियासिन, नियासिन इसी को निकोटिनिक अम्ल भी बोलते हैं। इसकी अगर कमी रही दोस्तों तो पेलेग्रा नाम की बीमारी होती है, और पेलेग्रा बीमारी हाथों पर रैशेस टाइप के निकल आते हैं, रेड कलर की ऐसे हाथ हो जाएंगे। ईस्ट, मछली, मांस, अंडे, दूध, फलियों से ये प्राप्त हो सकता है। ठीक है, आप देख रहे होंगे कि ये जो दूध है सब जगह मिल रहा है। इसके बाद अगला है विटामिन बी फाइव, जिसको बोल देते हैं पेंटोथेनिक अम्ल, विटामिन बी फाइव, ठीक है, जिसमें चर्म रोग, वृद्धि कम हो जाएगी, बाल सफेद हो जाएंगे, ठीक है ना। अंडे, दूध, मांस, मूंगफली, इन सब में ये प्राप्त होता है। याद रखें विटामिन बी फाइव पेंटोथेनिक अम्ल कहलाता है, पेंटोथेनिक अम्ल। जबकि विटामिन बी थ्री जो था, <laughs> चंद्रमोहन पीडीएफ मिलेगा नहीं, मिल चुका है। आप इतने बार कमेंट कर रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, आप यहाँ मत परेशान होइए, आप जाइए Unacademy Abhiyaan जो हमारा टेलीग्राम चैनल है उस पर 27 मार्च को शायद मैंने डाला है, 27 मार्च की डेट में आप सर्च कर लीजिए, मिल जाएगा ये इसका कंप्लीट पीडीएफ, बिंदास पढ़िए वहां से। Unacademy Abhiyaan हमारी टेलीग्राम की लिंक है, Unacademy Abhiyaan. शुरुआत में हर रोज बताते हैं कि ये Unacademy Abhiyaan हमारा टेलीग्राम चैनल है, इससे जुड़ जाइए, उस पर आपको मिल जाएगा। ठीक है, चलें अब आगे। विटामिन बी फाइव जिसको बोल देते हैं पेंटोथेनिक अम्ल, चर्म रोग, वृद्धि कम, बाल का सफेद होना, ये विटामिन बी फाइव के कारण होता है। ठीक है, और इसमें अंडे, दूध, मांस, मूंगफली में ये पाया जाता है। जी, साइंस भी करा देंगे। फिर आता है विटामिन बी सिक्स, पायरिडॉक्सिन, जिसका नाम क्या है, पायरिडॉक्सिन। ये रक्त क्षीणता, कुंठित बुद्धि, ये इस पर कुछ बीमारियां हैं, अगर कमी हुई तो हरी सब्जियां, फलियां, ईस्ट, मांस, अंडे को खाने से ये कवर हो सकती हैं। विटामिन बी ट्वेल्व साइनोकोबालामिन, ये एक ऐसा तत्व है, सॉरी विटामिन है जिसमें कोबाल्ट की मात्रा होती है। कई बार ये भी पूछा जाता है कि कोबाल्ट युक्त कौन सा है, तो ये साइनोकोबालामिन। बहुत ज्यादा मात्रा में रक्त की कमी, तंत्रिका तंत्र में गड़बड़ियां आ जाएंगी अगर ऐसा होता है तो। मांस खाइए, मछली, अंडा, दूध, आंत के जीवाणु जो हैं इसको प्रोड्यूस कर देते हैं। अब आंत के जीवाणु का मतलब ये नहीं कि आंत के जीवाणु को खाना है, ये बता है सोर्स है, आंत के जीवाणु उसको बनाते हैं।
अब आता है विटामिन सी, बहुत स्पेशल विटामिन माना जाता है अभी वर्तमान की सिचुएशन में, ठीक है। और स्कर्वी रोग होता है इसकी कमी से। आंवला, नींबू, वंश के फल, टमाटर, सब्जियां आदि खाने में ये पाया जाता है। फिर आता है विटामिन डी। डी मतलब कैल्शियम, मतलब कैल्सीफेरॉल। सूखा रोग और रिकेट्स या जिसको ऑस्टियोमोलोसिस भी बोलते हैं, इसमें इसके कारण होते हैं अगर कमी हो गई तो। इसमें मक्खन, मछली का तेल, अंडा आदि सूर्य के प्रकाश में संश्लेषण होता है इसको, कैल्सीफेरॉल। यही वो है जो इंपॉर्टेंट है। विटामिन ई जिसको टोकोफेरॉल ब्यूटी विटामिन भी कहा जाता है, और ये ब्यूटी विटामिन अगर नहीं होगा तो जनन क्षमता में कमी आ जाएगी, जननांग तथा पेशियां भी कमजोर होने लगती हैं। तेल, गेहूं, अंडे की जर्दी और सोयाबीन में ये बहुत मात्रा में पाया जाता है विटामिन ई। अगर आपको ब्यूटी होना है, सुंदर बनना है तो इसको लेना होगा विटामिन ई को। सुंदर बाद में हो लेंगे, पहले गवर्नमेंट जॉब मिल जाए। यह है विटामिन के जिसको होता है फिल्लोक्विनोन। इसका नाम क्या है? फिल्लोक्विनोन। फिल्लोक्विनोन के चोट का लगना, चोट पर थक्का ना जमना अगर के की कमी हो जाए। हरी सब्जियां, अंडा, सोयाबीन और आंत के बैक्टीरिया में ये भी प्रोड्यूस होता है, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक चीजें थी। अब बचता है दूध और कुछ एमसीक्यूज, लेकिन आज का समय अब हमें परमिशन नहीं देता है। हमारे सेशन को अब हमें यहाँ पर रोकना होगा। एमसीक्यूज को हम एमसीक्यूज वाले सेशन में कवर कराएंगे और इस पर कल एक सेशन और ले लेंगे जिसमें इसको कवर हो जाएगा, ठीक है। कोई और डाउट है आपके तो आप लिखिए अपने कमेंट में। और विटामिन्स मैंने जल्दी जल्दी आपको कवर कराए हैं, पीडीएफ से आप पढ़ लीजिएगा। और अगर कोई दिक्कत आती है तो कल हम जो सेशन लेंगे उसमें और अच्छे से इसको कवर करा देंगे। फिजिक्स केमिस्ट्री भी होगी, थोड़ा सा इंतजार करिए। शुभम सर क्लास नहीं ले रहे हैं, पता नहीं, पूछते बताता हूँ, बिल्कुल करा दूंगा साइंस। दोस्तों बहुत जो स्टूडेंट पूछते रहते हैं कि सर कहाँ पर हमें इसकी लिंक मिलेगी, तो दोस्तों आपको ये एक टेलीग्राम की लिंक है, यहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ प्राप्त हो जाएगी। इस लिंक के थ्रू आप unacademy के इस चैनल से जुड़ जाइए और आपको लिंक प्राप्त हो जाएगी। इसके अलावा दोस्तों अगर ऐसे आप कंप्लीट तरीके से स्टडी करना चाहते हैं तो unacademy के प्लस सब्सक्रिप्शन के साथ जुड़ जाइए, जो आपको एक छोटे से अमाउंट में, जो कि आठ हज़ार आठ सौ रुपये का है, एक साल का कंप्लीट 24 घंटे स्टडी कर सकते हैं unacademy के सारे टॉप एजुकेटर्स के साथ। और अगर referral code A B live आप यूज़ करते हैं तो ये अमाउंट आपको 10% डिस्काउंट के बाद केवल सात हज़ार नौ सौ बीस रुपये देना है। बारह आठ सौ जो है वो जैसे ही आप ए बी लाइव यूज़ करोगे तो ग्यारह पाँच सौ बीस में आपको जो है प्राप्त हो जाएगा। तो दोस्तों unacademy पर कोई भी सब्सक्रिप्शन अगर आप लेना चाहते हैं तो referral code A B live use कीजिए। वर्तमान में दोस्तों ए बी लाइव जो रेफरल कोड है ये पर आपको दो मंथ का, अगर आप बारह मंथ का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो दो मंथ का एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन अभी मिल रहा है। आज लास्ट डेट है, अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो आज ही इस ऑफर का लाभ ले लीजिए। और दूसरी बात है दोस्तों, प्राइजेस भी हाइक होने वाली हैं। unacademy पर अगर प्राइजेस हाइक होती हैं तो भी आपको जो है प्राइस हाइक का आ, सामना करना पड़ेगा। कोशिश कीजिए कि हम आज ही सब्सक्रिप्शन ले लें और प्राइस बढ़ने से पहले आपका unacademy के साथ जो रियल लर्निंग का कनेक्शन है वो जुड़ जाए। That means आपके MPPSC की प्रिपरेशन के लिए बेस्ट प्लेटफॉर्म है unacademy, जहां पर सारे टॉप एजुकेटर्स आपको लाइव क्लासेस के माध्यम से बेस्ट क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करा रहे हैं। तो लास्ट में बट बहुत इंपॉर्टेंट वो है thanks सभी विद्यार्थियों का जो भी हमारे साथ जुड़ते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों अगर आप में से किसी भी विद्यार्थी ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, ये अभी भी आपका रेड दिख रहा है, तो ये एक कहना चाहिए बड़ी कमी है। बिल्कुल कमी को पूरा कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि अगले वीडियोस भी आपको मिलते रहें। बेल आइकॉन को दबा देंगे तो नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। और इसके अलावा दोस्तों वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और unacademy पर कोई भी कोर्स लेने के लिए use referral code A B live. Thank you सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आपसे अगले लेसन में। इस यूनिट के बाद, मतलब ये Unit 7th यूनिट है, सेवेंथ खत्म होने के बाद अगली यूनिट चालू होगी, लेकिन अगली यूनिट अदर एजुकेटर्स पढ़ा रहे हैं, ये फिर से रिपीट होगी। चलिए तो फिर मिलते हैं आपसे अगले सेशन में। नमस्कार।